अलो रेडर्स वेलकम तो एलाइसब्लू मैं होती फैन गोई और आज हम बात करेंगे बैंग निखती देखेंगे कहा पर एंटी कर सकता है कौन सा डारेक्शन में तो यह आप देख सकते हैं बैंग निखती 15 मिनिट चार्ट अगर अपने इंटरनेशनल इवेंट को पढ़ना है तो आप यहां पर इंटरनेशनल इवेंट आप पर चाहता है जैसे अभी मैंने पोस्त किया था यह उएस साइन ट्रेट टॉक एक्स्टेंड़ इसका उपर हाइली एफेक्ट होता है इंटरनेशनल मार्केट का उपर बैस क मार्केत आप भी दख चाहते है यहां पर आप बैण कि निफ्टी या तो बैंक निफ्टी निफ्टी Fortune रिंज देया था तो आप देख सके है रिंज का दर में market आरहा है रहा है लो यह दो लाइन ग्रिंग स्टारी डिया था रहा है को साइड याथ होगा क्सिकम पांस्य दि पहले दिया था मैंने मासे दिन आसपास पहले आप देख सकते हैं यहाँ पे तो continuous जो मैंने supporting line आपको देखे रखा था 26743 तो exactly वहाँ पे वहाँ तक आ गया मर्केट क्योंकि यहाँ तक credit testmen करने वाला था यहाँ पे supporting line था तो यहाँ पे मुझे एक supporting zone मिला हुआ है supporting line और supporting zone का वीच में थोड़ा difference है तो आप देख सकते हैं यह है supporting line यह भी एक supporting line और इसका वीच में जो है यह supporting zone है यहाँ से मर्केट आ सकते है कि यह जो 26658 यहाँ आपका 150 exponential moving average ने डेली यहाँ पे strong support बना के रखा हूए तो इसलिए मुझे लगता है यहाँ से फिर से market आके यहाँ से strong support यहाँ तक आ सकता है और यहाँ से फिर market उपर जा सकता है तो कभी कभी क्या होता है तो exactly यह area आने से पहले फिर से मार्केत रिवार्स हो जाता है तो इसमें हमारा एंटी कहां पर होगा यहां पर आगर डेखेंगे तो यहां पर जीसे आप देख सकता है हम 200 moving average उपर में आप देख सकता है एक strong resistance बना के रखा हुए तो हम एंटी करेंगे यह जो trend line और 200 moving average तो अगर क्रोशोबर हो गया तो इसका उपर से आप बैंक निपती बाय करना करेंगे राइक और टार्गेट रहेगा जीसे 27600 का आसपास से next target रहेगा तो अगर अगर एंटी करना है तो यह 200 moving average को breakout करने दीचिया तो इहां इसका उपर से आप बाय में जा सकता है so I hope you enjoy this video if you like this video please like and subscribe thanks for watching